नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। जदयू में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से बड़ी कोई अदालत नहीं और अंतिम फैसला उनका ही होता है। जदयू के नेताओं ने ये साफ कह दिया है। दरअसल gulam rasool balyavi को लेकर bihar की सियासत में इन दिनों हाहाकार मचा हुआ है, जहां gulam rasool balyavi के बयान के बाद विपक्ष पूरी तरीके से उनका विरोध कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ bihar की mahagathbandhan सरकार की भी तीखी प्रतिक्रियाएं आनी शुरू हो गई है। खुद जदयू भी अपने नेता gulam rasool balyavi के इस बयान से नाखुश थी, जहां जदयू ने ये चेतावनी देने की कोशिश की थी कि इस तरह के बयान शोभा नहीं देते और राजनीतिक तौर पर इस तरह का बयान देना पूरी तरीके से गलत है। और अब ऐसा माना जा रहा है कि जदयू gulam rasool balyavi को लेकर बड़ी कार्रवाई करने की तैयारी में है, जहां एक तरफ बीजेपी का भले ही ये कहना है कि ये एक प्रयोग है जो कि जदयू की तरफ से किया जा रहा है, ये राजनीति है, ये सियासत है, लेकिन जदयू के नेताओं ने साफ कह दिया है कि नीतीश कुमार से बड़ी कोई अदालत नहीं और उनकी अदालत में हमेशा न्याय ही होता है। दरअसल जदयू नेता gulam rasool balyavi पर पार्टी की कार्रवाई तय मानी जा रही है। पार्टी के सीनियर नेता और bihar सरकार के मंत्री श्रवण कुमार ने ऐसा संकेत दे दिया है, कहा है कि मामला मुख्यमंत्री के संज्ञान में है, कोई ना कोई ठोस निर्णय जरूर होगा। बलियावी ने हाल ही में कहा था कि प्रधानमंत्री को अगर पाकिस्तान से डर लगता है तो वो 30% मुसलमानों को फौज में भर्ती करे, जवाब हम देंगे। विवाद बढ़ने पर उन्होंने मंगलवार को फिर कहा कि मेरा सीधा सवाल सरकार से है, माने मतलब जिसको जो निकालना है निकाले। अब मंत्री श्रवण कुमार ने कहा है कि जदयू में सीएम नीतीश से बड़ा कोई अदालत नहीं है, सीएम के संज्ञान में ये बातें आ गई हैं, नीतीश कुमार हमारे सर्वमान्य नेता हैं, जब उनके संज्ञान में ये बातें आ गई हैं तो निश्चित ही कोई ना कोई ठोस निर्णय लिया जाएगा। बलियावी के फौज वाले बयान को लेकर जदयू में काफी नाराजगी है। बलियावी तो अपने बयान पर कायम है, लेकिन पार्टी ने उनका साथ छोड़ दिया है। जदयू के नेताओं ने उनके बयान से अपने आप को अलग कर लिया है। दो प्रवक्ताओं ने साफ कह दिया है कि पार्टी उनके बयान का समर्थन नहीं करती है। इधर मुजफ्फरपुर में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी कहा कि लोग जो चाहते हैं बोलते रहते हैं, हम उनसे मिलेंगे और पूछेंगे। जदयू के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार ने कहा कि सेना पर हमें गर्व है, धर्म के आधार पर सैन्य पुरुषार्थ पर कोई सवाल नहीं उठाया जा सकता। एक अन्य प्रवक्ता अभिषेक झा ने कहा कि बलियावी ने किस कैपेसिटी में ऐसे बयान दिए हैं, ये समझ से परे हैं। पार्टी ऐसे बयानों से इत्तेफाक नहीं रखती।
बहरहाल gulam rasool balyavi के सेना पर दिए बयान को लेकर bihar में सियासत गर्मा गई है। bihar विधानसभा में विपक्ष के नेता विजय सिन्हा ने कहा है कि cm nitish kumar कुर्सी बचाने के लिए समझौता पर समझौता किए जा रहे हैं। इस वजह से राजनीति में अस्थिरता उत्पन्न हो गई है। जिसके मन में जो आ रहा है वो बोले जा रहा है। उन्होंने कहा कि कोई संयोग नहीं है, इस तरह का बयान दिलवाया जा रहा है, ये एक प्रयोग है ताकि इससे जातीय उन्माद उत्पन्न हो सके, धार्मिक उन्माद पैदा हो, वर्ग संघर्ष हो और नौजवानों के बीच एक निराशा, हताशा और सज्जन शरीफ लोगों के बीच एक भय का वातावरण बने। लेकिन भाजपा इस तरह की साजिश को कभी कामयाब नहीं होने देगी। भाजपा ने जहां इस तरफ एक तरह तरीके से gulam rasool balyavi के बयान को जदयू का एक एक्सपेरिमेंट बता रही है और साफ भाजपा का कहना है कि ये जातीय और धार्मिक उन्माद फैलाने की कोशिश है ताकि वर्गों को, समाज को बांटा जा सके, लेकिन इस कोशिश को भाजपा नाकाम करके रहेगी। तो वहीं दूसरी तरफ जदयू ने साफ कह दिया है किस तरह के बयान का वो बिल्कुल भी समर्थन नहीं करती और पार्टी के बाकी नेता gulam rasool balyavi के इस बयान से बिल्कुल भी खुश नहीं है। उन्होंने खुद को अलग कर लिया है उनके इस बयान से और अब माना जा रहा है कि जल्दी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के संज्ञान में आने के बाद इस मामले पर कार्रवाई तय है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। नमस्कार।